अब भाई हम लोग का जो कॉन्सेप्ट है वो छोटा सा कॉन्सेप्ट अब है एक सबनेटिंग के बारे में। सबनेटिंग क्या होती है इतना डिटेल में आप लोगों के सिलेबस में है नहीं, लेकिन ये बहुत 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 वास्ट चैप्टर है। और अगर आप लोग मतलब नेटवर्किंग के अंदर और डिटेल में स्टडी करो ना, अगर इंटरेस्ट डेवलप होता है तो, और अगर नेटवर्क की साइड पे ही जाना है एट द एंड, तो सब नेटिंग जो है वो बहुत वास्ट चैप्टर है, छोटा चैप्टर नहीं है। लेकिन आप लोगों के सिलेबस में जो है ना वो बेसिकली बस इतना सा है कि भाई आप लोगों को सबनेटिंग का इस्तेमाल पता होना चाहिए, यूज़ ऑफ सबनेटिंग पता होना चाहिए। अच्छा, अब एग्जामिनर का हम लोग कुछ भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि एक ये नया चैप्टर है, सही है। तो हम लोग को आइडिया ये नहीं है, क्या आइडिया नहीं है कि भाई इसमें क्या क्या चीज़ें जो हैं वो इंक्लूडेड हैं, क्या क्या चीज़ें वो आपसे पूछ सकता है, क्या क्या चीज़ें नहीं पूछ सकता। तो इसमें हम लोग जितनी मैक्सिमम चीज़ें जो आप लोग के लिए समझना आसान है ना, वो हम लोग इसके अंदर कवर करेंगे। और जो भी आप लोगों के सिलेबस की रिक्वायरमेंट है कि आप लोगों को सबनेटिंग का इस्तेमाल पता होना चाहिए, वो हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे कि क्या होती है सबनेटिंग, ताकि आप लोग एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड आंसर बना सको। सही है। इसकी आप लोगों के पास एग्जैक्ट मार्क्स स्कीम वगैरह नहीं है, तो हम लोग को इसका आइडिया नहीं है कि आप लोगों की जो ग्रेडिंग होगी कैसे होगी। लेकिन जितना आप लोग ज़्यादा चीज़ों को लिखोगे, जितना अपनी अंडरस्टैंडिंग को बेहतर करोगे, उतनी ही सारी चीज़ें आप लोग आंसर दे पाओगे सुकून से। सही है। अभी तक इसका कोई सवाल आया नहीं है आप लोग के पासवर्ड में, क्योंकि ये 9618 के अंदर ऐड हुआ है। सही। अच्छा, सबनेटिंग के बारे में बात करते हैं। सबनेटिंग क्या होती है? न-, अ, नाम से इजीली आप लोगों को समझ आ रहा होगा। सब नेटिंग, सब नेटिंग का मतलब क्या है कि आप लोग सब नेटवर्क्स क्रिएट कर रहे हो। सही है। कैसे क्रिएट होते हैं ये सब नेटवर्क्स, क्यों क्रिएट करने पड़ते हैं, क्यों इस्तेमाल करते हैं, वो सारी चीज़ें भी हम लोग डिस्कस करेंगे और चीज़ों को विजुअलाइज करके समझेंगे ताकि चीज़ें जो हम लोग रिलेट कर सकें। चलो, ये मैंने एक बहुत, अ, जो सबसे पहली डायग्राम है आप लोग को, जो यहाँ पे जो आप लोगों को ये सबसे टॉप पे जो डायग्राम दिख रही है, इसके अंदर हम लोगों ने क्या किया है, मैंने एक हब लगाया है, हब क्रिएट किया है एज अ सेंट्रल डिवाइस, और उसके साथ मैंने अपनी सारी डिवाइसेस को इंटरकनेक्ट किया हुआ है। सब डिवाइसेस जो हैं वो हब के थ्रू कनेक्ट हुई हुई हैं। ठीक है। अब होगा क्या कि अगर इमेजिन करते हैं कि ये आपका पी सी वन है और ये है आपका पी सी नाइन, सही है। अब अगर पी सी वन को पी सी नाइन को आपस में पी सी वन ने डेटा सेंड करना है पी सी नाइन की तरफ, तो होगा क्या कि पी सी वन जो है वो ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड करता है। ब्रॉडकास्ट सिग्नल मतलब ये सिग्नल ऐसे सेंड करेगा पूरे नेटवर्क के अंदर। दोबारा चलो बेटा फोकस होके बैठो सब, अब एक दफ़ा एक्सप्लेन कर रहा हूँ और गौर से सुनो सब, अब फिर से समझते हैं। ये आपका पी सी वन है, ये आपका पी सी नाइन है। ये हम लोगों के पास पी सी वन ने कम्युनिकेट करना है, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं पी सी वन को।
पीसी नाइन से कम्युनिकेट करना है, सही है? तो अब होगा क्या कि अगर पीसी वन को पीसी नाइन से कम्युनिकेट करना है, कुछ डाटा भेजना है तो उसके पास क्या होना चाहिए? उसके पास पीसी नाइन का आईपी एड्रेस होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि वो पीसी नाइन कहाँ पे लगा हुआ है। तो अब होगा क्या कि ये ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड करेगा विद इन अ नेटवर्क ये ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स पूरे नेटवर्क में ये फैलेंगे ऐसे। ये सब ब्रॉडकास्ट सिग्नल जा रहे हैं, ये पूरे नेटवर्क में आपके ऐसे ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स को सेंड किया जाएगा। एट the and ये पीसी नाइन के पास पहुंचेगा और फिर ये बेसिकली आइडेंटिफिकेशन के लिए होती है कि भाई पीसी नाइन कौन सा, फिर पीसी नाइन बताएगा कि भाई मैं हूँ one nine two dot one six eight dot zero एक सेकेंड डॉट ज़ीरो डॉट वन सही है? अब इमेजिन करो, ये तो सिर्फ़ एक डिवाइस थी ना जो कि कम्युनिकेट करी थी। अब इस चीज़ को इमेजिन करो कि अब अगर आपकी सारी डिवाइस आपस में कम्युनिकेट कर रही हो तो एक क्या हाल हुआ हुआ होगा ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स का? सिर्फ़ इस चीज़ को इमेजिन करने की कोशिश करो कि हर एक डिवाइस जो है वो ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड कर रही है और अगर हर एक डिवाइस आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं तो आइडेंटिफिकेशन के लिए ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स को सेंड करेगी। हर एक डिवाइस ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स एमिट कर रहा है भाई और वो सिग्नल्स एमिट तो कर रहा है, लेकिन अब होगा क्या कि सिग्नल्स आपस में टकरा रहे होंगे और अजीब सा एक ट्रैफ़िक बन जाएगा, सब सिस्टम सारे स्लो डाउन हो जाएँगे। मेन मसला क्या आ रहा है कि आप लोग के ज़्यादा डिवाइसेस इंटरकनेक्ट हुई हुई है ना तो वो सब ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड करें। जब ज़्यादा ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड करें, क्यों सेंड करें? ताकि आइडेंटिफिकेशन पर्पस के लिए, ताकि डिवाइस को आइडेंटिफाई कर सके कि मुझे डाटा भेजना कहाँ पर है। सही है? अब होगा क्या कि traffic would increase and network will slow down. सही, hub is a connecting device ना, हब जो है वो कनेक्टिंग डिवाइस है। सही है, traffic would increase and network will slow down. आपका जो पूरा नेटवर्क है वो सब स्लो डाउन हो जाएगा। And if all if all the devices start to broadcast, सही, अगर सारी डिवाइसेस ब्रॉडकास्ट मैसेजेस स्टार्ट कर दें तो आपका नेटवर्क स्लो हो जाएगा और ट्रैफिक इंक्रीज हो जाएगा। बिल्कुल। नहीं नहीं, कनेक्टिंग डिवाइस मतलब जैसे स्विच हम लोगों ने पढ़ा था ना, स्विच की तरह इमेजिन कर लो। चलो इसको स्विच कंसिडर कर लो। बिल्कुल, लेकिन हम लोग चलो इसमें तुम ऐसे ही समझ लो, मैक एड्रेस इस्तेमाल कर लो, एक ही बात है, दोनों हो सकते हैं दिल ना वैसे। सही है। PC one will send signal to each and every device to identify itself. ये हम लोगों ने ब्रॉडकास्ट मैसेज के बारे में बात कर ली। चलो अब इसका सोल्यूशन समझते हैं कि इसको सॉल्व कैसे करना है इस चीज़ को। सही। अब मैंने क्या किया है, मैंने अपने इसी नेटवर्क को, सारी सेम डिवाइसेस हैं, सब चीज़ों को मैंने दो अलग अलग सब नेटवर्क्स में डिवाइड कर दिया। मैंने दो अलग अलग छोटे छोटे नेटवर्क्स क्रिएट कर दिए। सही है। By using what? By using routers. Routers को इस्तेमाल करते हुए मैंने अब इनका सब नेटवर्क्स बना दिए हैं।
अच्छा अब होगा क्या कि राउटर एक ऐसी डिवाइस है जो कि ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स को सेंड नहीं करती है, सही? ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड नहीं होते। अब होगा क्या, फॉर एग्जांपल अगर मुझे ये पीसी, इसका ऐसे नाम दे देते हैं, पीसी थ्री नाम दे देते हैं इसको, सही, और ये पीसी वन है। अब अगर पीसी वन ने डाटा ट्रांसफर करना है पीसी थ्री के पास, तो होगा क्या कि within this network, within this sub network आपके जो ब्रॉडकास्ट सिग्नल है वो रहेगा, राउटर के पास थ्रू नहीं होगा, सही है। Broadcast message will not pass router, router को पास नहीं करेगा, विद इन सब नेटवर्क आपके जो ब्रॉडकास्ट मैसेजेस हैं वो रहेंगे। तो इस नेटवर्क के जो भी ब्रॉडकास्ट मैसेजेस हैं वो सिर्फ ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स हैं, वो सिर्फ इस ही नेटवर्क के अंदर रहेंगे, सही है। राउटर जो है वो उसको पास होने नहीं देगा। ये चीज़ क्लियर हो गई हम लोगों को। अब एग्जाम्पल करते हैं एक और कि भाई अगर आपको इस दूसरे सब नेटवर्क की तरफ आपने डाटा भेजना है, तो पहले आपने देखा कि भाई यहाँ पे मौजूद ही नहीं है, आपने ब्रॉडकास्ट सिग्नल सेंड किया, यहाँ पे मौजूद ही नहीं। अब हम मदद लेंगे किस चीज़ की, now we will use router. अब हम राउटर की मदद से क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, और फिर आपका राउटर जो है वो बेसिकली आइडेंटिफाई करके बताएगा कि भाई पी सी नाइन जो है वो यहाँ पे मौजूद है। फिर हम लोग बाय यूजिंग राउटर इसको आपका जो डाटा है वो राउटर के पास जाएगा, फिर राउटर दूसरे राउटर में भेजेगा, फिर तीसरे राउटर में जाएगा, फिर राउटर के पास इंफॉर्मेशन होती है जो कि प्राइवेट आईपी एड्रेस होता है हर एक डिवाइस का, तो वो डायरेक्टली उसको सेंड कर देगा डाटा, सही है। तो अभी तक क्या समझ आई हम लोगों को बात कि भाई सबनेटिंग इसलिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, नहीं तीन राउटर इसलिए मैंने जनरेट किए कि एक तो ये दो दो राउटर्स हैं ना, ये नेटवर्क्स के लिए, और ये जो सेंटर में राउटर है ये दोनों को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया, सही है। अब इस चीज़ को पढ़ने की कोशिश करते हैं, अब इसको समझते हैं कि भाई सबनेटिंग का यूज़ क्या है। Split a large network into grouping into a grouping of smaller networks. छोटे छोटे नेटवर्क्स, एक बड़े नेटवर्क को हम लोग छोटे छोटे नेटवर्क्स बना दें। टू हेल्प मिनिमाइज ट्रैफिक, आप ट्रैफिक को मिनिमाइज करते हो। Improving speed and network performance, उसकी स्पीड इंक्रीज हो जाती है और नेटवर्क की जो परफॉर्मेंस है ओवरऑल वो इंक्रीज हो जाती है। अब ये लास्ट पॉइंट जो आप लोगों को अभी समझ नहीं आएगा, a subnet mask, a subnet mask ensures that traffic remains within its designated subnet. Subnet क्या होता है? सब नेटवर्क, मतलब सब नेटवर्क का एक शॉर्ट फॉर्म है सबनेट, सही है। अब ये लास्ट पॉइंट क्या है ये मैं सम-, समझाऊंगा, टेंशन मत लो, पहले इसको अपने पास लिख लो। Sir within a network private IP address MAC address दोनों इस्तेमाल होते हैं डिवाइस की आइडेंटिफिकेशन के लिए, बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। इन चार पॉइंट्स को अपने पास लिख लो, फिर मैं ये लास्ट पॉइंट तुम लोगों को सबनेट मास्क क्या होता है इसके बारे में मैं एक्सप्लेन करता हूँ तुम लोगों को।
अच्छा भाई, यूज ऑफ सबनेटिंग हम लोगों ने समझ लिया, अब ये सबनेट मास्क समझना है हम लोगों ने, सही है। अब ज़रा मैं तुम लोगों को थोड़े बहुत चीज़ें विजुअलाइज फिर से करवाता हूँ, इस चीज़ को स्टडी करते हैं। चलो अब इसके अंदर ज़रा देखो, मेरे आईपी एड्रेस के साथ एक नीचे चीज़ लिखी हुई है which is a subnet mask, सही है। अगर गौर से देखो 255.255.255.0, सही है। ये क्या है? ये सबनेट मास्क है। अब इसका क्या फ़ायदा होता है, क्या मतलब है भाई सबनेट मास्क का? ये हर एक डिवाइस को बेसिकली कुछ चीज़ें हम लोग बताएंगे। अभी सबनेट मास्क को डिटेल में स्टडी करते हैं, बस सिर्फ चीज़ों को अभी लिंक करने की कोशिश करो कि हर एक डिवाइस का हम लोग एक नेटवर्क का हम लोग सबनेट मास्क डिक्लेयर करते हैं। इसका जो सबनेट मास्क होगा वो 255.255.255.0 होगा। इसका मतलब क्या होता है, इसको स्टडी करते हैं। सही है, चीज़ें समझ आ गई कि भाई सबनेट मास्क होता क्या है, सर इसको देख लिया हम लोगों ने अभी। अब और चीज़ें डिटेल में करते हैं। अच्छा, सबसे पहले इस आईपी एड्रेस को समझ, समझो। ये IPv4 की बात कर रहे हैं, सही है। IPv4 में हम लोग समझ रहे हैं सबनेट मास्क को। IPv4 के अंदर हम लोग के पास चार ग्रुप्स होते हैं और हर एक ग्रुप का नाम क्या होता है? ऑक्टेट। हर एक ग्रुप का नाम क्या होता है? ऑक्टेट। ये आपका एक ग्रुप है और हर एक ग्रुप की कितनी बिट्स होती हैं? एट बिट्स होती हैं। इसकी एट बिट्स होंगी, इसकी एट बिट्स होंगी, इसकी एट बिट्स होंगी। हर एक ग्रुप का नाम क्या है? ऑक्टेट। तो मतलब अगर मैं बोलूँ IPv4 के अंदर कितने ऑक्टेट होते हैं, जवाब दो जल्दी से। बिल्कुल चार होते हैं, सही है। IPv4 के अंदर चार ऑक्टेट हम लोग के पास मौजूद होते हैं। अब ऑक्टेट की कुछ वैल्यूज हो सकती हैं और वो वैल्यूज क्या हो सकती हैं? जीरो से 255 तक की रेंज में आपके ऑक्टेट लाई करता है। जीरो से 255 तक की रेंज में ऑक्टेट लाई करता है। अच्छा, an IP address contains two things, ये भी मैंने मैंने चीज़ डिस्कस की थी कि आईपी एड्रेस के अंदर दो चीज़ें होती हैं। क्या क्या चीज़ें होती हैं? एक होता है आपका नेटवर्क एड्रेस और एक होता है आपका होस्ट एड्रेस। दो चीज़ें होती हैं, क्या दो चीज़ें होती हैं? नेटवर्क एड्रेस और एक होस्ट एड्रेस। सही, अब इस चीज़ को समझते हैं क्या मतलब हुआ इसका। अब सपोज करो कि ये एक नेटवर्क है, सही है, ये एक मेरा नेटवर्क है जिसके पास आपके पास कितनी डिवाइस इसके अंदर मौजूद हैं? तीन टू फाइव, सही, फाइव डिवाइसेस इसके अंदर मौजूद हैं, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ तुम लोगों से कि हम लोगों का नेटवर्क एड्रेस क्या है, तो मैंने इस पर्टिकुलर नेटवर्क का एड्रेस दिया हुआ है one nine two One six eight dot one dot zero सही, ये आपका बेसिकली नेटवर्क एड्रेस है। अब अगर मैं बोलूँ होस्ट एड्रेस क्या है, यही आईपी एड्रेस जो है ये असाइन होगा बेसिकली 192.168.1 आपका सबका सेम है। अब ये जो टू है ना, जैसे ये टू लग जाएगा तो ये बेसिकली अब इंडिविजुअल डिवाइसेस को हम लोग एक आईपी एड्रेस असाइन करें which is known as host address. ये आपको होस्ट एड्रेस हो गया। हर, हर एक डिवाइस का जो होस्ट नेटवर्क होगा, सपोज करो एक नेटवर्क है आपके घर का, आपके घर का एक अपना नेटवर्क एड्रेस होगा, सही है। अब उसमें जो इंडिविजुअल डिवाइसेस होंगी उनको हम लोग कहेंगे होस्ट एड्रेस। समझ आई यहाँ तक? आपके घर के अंदर जो नेटवर्क लगा हुआ है उसको हम लोग नेटवर्क एड्रेस कहेंगे, और हर एक इंडिविजुअल डिवाइसेस का क्या होगा, होस्ट एड्रेस होगा, सही है। अब इस चीज़ को समझते हैं। अच्छा, ये ज़रा क्लास से मतलब राउटर इस नेटवर्क नहीं, राउटर जो है वो बेसिकली नेटवर्क का हिस्सा तो है, लेकिन आप लोगों की चीज़ें असाइन कर रहा है, आईपी एड्रेस असाइन करता है। नहीं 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 नहीं, दोनों दोनों प्राइवेट आईपी एड्रेस की बात हो रही है, दोनों प्राइवेट आईपी एड्रेस की बात हो रही है, ठीक है। नेटवर्क एड्रेस एक तरीके से देखो, आपके घर के राउटर के पास आपका क्या है, एक पब्लिक आईपी एड्रेस है, सही है। अब उस पब्लिक आईपी एड्रेस के बाद आप लोगों का जो है एक घर का एक इंडिविजुअल, जैसे 192.168 है ना, ये सबका सेम होगा, हर एक डिवाइस का 192.168.1 सबका सेम है। आखिरी वाली जो बिट है ना, आखिरी वाला जो ऑक्टेट है, राइट साइड से जो ऑक्टेट है सबसे पहला, और लेफ्ट साइड से लास्ट वाला जो ऑक्टेट है, जैसे इस सिनेरियो में ये वाला जो ऑक्टेट जीरो, इसकी बात करें, ये बेसिकली आप लोगों की होस्ट बिट है। ये ये क्या है, होस्ट बिट कहलाती है। मतलब ये एक तरीके से आपके होस्ट को आइडेंटिफाई करवाएगी, मतलब one two three four host bit कहलाएगी आप लोगों की। मतलब अगर मैं कहूँ कि भाई इस नेटवर्क एड्रेस के अंदर कितनी डिवाइसेस आ सकती हैं, कोई बता सकता है? बिल्कुल बिल्कुल 256 डिवाइसेस के अंदर आ सकती हैं, सही है। तो आखिरी वाले ऑक्टेट के अंदर कितनी डिवाइसेस कनेक्ट हो सकती हैं, 256। तो ऐसे ही हम लोग चीज़ों को असाइन कर सकते हैं। नहीं, आईपी एड्रेस जो राउटर का है वो पब्लिक आईपी एड्रेस है। अब पब्लिक आपका जो राउटर है वो एक आपके पूरे नेटवर्क को एक नेटवर्क एड्रेस प्रोवाइड करेगा, और फिर इंडिविजुअली जो है वो होस्ट एड्रेस प्रोवाइड करेगा। सही है, एक ही चीज होती है। बिल्कुल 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 सही है। अब जरा इन क्लासेस को समझते हैं। क्लास ए क्या होती है, क्लास बी क्या होती है, क्लास सी क्या होती है, क्लास डी क्या होती है। अच्छा, अगर फर्स्ट ऑक्टेट की बात करें, आईपी एड्रेस की क्लासेस है ना, ये सही है, ये सिर्फ क्लासेस किस चीज़ की हैं, ये आईपी एड्रेस की क्लासेस होती हैं। हम सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ऑक्टेट को देख के, लेफ्ट साइड से फर्स्ट ऑक्टेट को देखते हैं और उससे आइडेंटिफाई करते हैं कि ये आईपी एड्रेस जो है ये किस पर्टिकुलर क्लास के अंदर लाई करता है। सही है, इस चीज़ को समझते हैं। क्लास ए जो है, और ये ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन वैरी कर होता है, मतलब घर के अंदर आप लोगों के ज़्यादातर कौन सी क्लास इस्तेमाल हो रही होती है, आप लोगों की क्लास सी इस्तेमाल हो रही होती है। सही है, अब इस चीज़ को समझते हैं। और ये 127 जो क्लास ए जो है ये मोस्टली आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उसके अंदर इस्तेमाल हो रही होती है। सही, ये वैरी करता है बहुत ज़्यादा। चलो अब इस चीज़ को समझते हैं हम लोग ज़रा। Class A, class B, class C, class D क्या होती है। क्लास ए जो है वो फर्स्ट ऑक्टेट ज़ीरो से 127 के दरमियान होगा। तो आप लोगों की अगर मैं उससे पूछूं कि भाई ये किस क्लास के अंदर लाई कर रहा है आईपी एड्रेस, तो आप लोग बोलोगे भाई क्लास ए के अंदर। मैंने इसकी एक एग्जांपल दे दिया one dot zero dot zero dot one. तो अगर मैं तुम लोगों से पूछूं कि किस क्लास के अंदर लाई कर रहा है आईपी एड्रेस, तो इजीली बोल सकते हो फर्स्ट ऑक्टेट को आइडेंटिफाई करने के बाद कि भाई वन जो है वो ज़ीरो वन ट्वेंटी सेवन के दरमियान आता है, तो ये क्लास ए हो गई। सही है। अब अगर मैं बात करूं कि फर्स्ट ऑक्टेट आपका अगर 128 से 191 तक की चीज़ें कंटेन कर रहा है, फर्स्ट ऑक्टेट, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ऑक्टेट की बात हो रही है, तो अगर 128 से 191 तक के आप लोगों की उसकी कोई वैल्यू है तो आप वो क्लास बी के अंदर लाई करेगा। सही है। अब सेम सिनेरियो हम लोग बात करते हैं, आप लोगों के घर के अंदर क्या होता है, आप लोगों के घर के अंदर जो ज़्यादा छोटे नेटवर्क्स होते हैं ना, उसके अंदर मोस्टली हम लोग क्लास सी का आईपी एड्रेस इस्तेमाल करते हैं, which is one nine two dot one six eight. Sir ये याद करना है, कर लो तो बेहतर है, कुछ नहीं कह सकते यार मोहम्मद बिन सलीम, बेहतर है कर लो। सही है, कुछ जा नहीं रहा इसमें और बहुत आसान चीज़ है। ज़ीरो से one twenty seven class A, one twenty eight से one ninety one class B, one ninety two से टू ट्वेंटी थ्री क्लास सी, और फिर क्लास डी जो आखिरी है टू ट्वेंटी फोर से टू थर्टी नाइन तक आप लोगों की क्लास डी होती है। सही है। अब कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसी आईपी एड्रेस आप लोग आइडेंटिफाई कर सकते हो by just seeing the first octet. सही है। 192 मतलब अगर मैं तुम लोगों से पूछूं आप लोगों के घर में आईपी एड्रेस क्या है, one nine two dot one six eight dot one dot zero, तो ईजिली तुम लोग बोल सकते हो कि भाई ये क्लास सी है आपकी। सही है, बिल्कुल ऐसे ही है, ये बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट था। चलो जी, अब मेन चीज़ जो है वो है आप लोगों की सबनेट मास्क क्या होता है। सबनेट मास्क बेसिकली क्या है, हम लोग आइडेंटिफाई करवाते हैं by using a subnet mask कि हम कौन सा ऑक्टेट जो है वो as a network bit consider कर रहे हैं, as a network octet consider कर रहे हैं, और कौन सा ऑक्टेट, बहुत गौर से सुनना, चलो फिर से रिपीट करो, बहुत गौर से सब इधर फोकस करो और सब गौर से सुनो।
सबनेट मास्क ये आइडेंटिफाई करवाता है कि आप कौन सा ऑक्टेट नेटवर्क एड्रेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हो और कौन सा ऑक्टेट आप लोग होस्ट एड्रेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं तुम लोगों से बोलूँ कि 255.0.0.0 ये जो सबनेट मास्क अगर मैं असाइन करता हूँ तो इसका मतलब क्या होता है कि आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट ऑक्टेट है वो आपका नेटवर्क एड्रेस है, बाकी तीन जो हैं वो बेसिकली क्या है आपके होस्ट एड्रेस आप कनेक्ट कर सकते हो, होस्ट एड्रेस इन तीन के ऊपर असाइन कर सकते हो, सही है। फिर अगर हम दूसरी बात करते हैं 255.255.0.0, इसका मतलब क्या है कि ये दो जो चीज़ें हैं, दो ऑक्टेट जो हैं लेफ्ट से फर्स्ट टू ऑक्टेट जो हैं वो आप नेटवर्क एड्रेस के लिए असाइन कर सकते हो इन पे वैल्यूज, और ज़ीरो और ज़ीरो जो हैं, जो आखिरी वाले दो जो हैं वो आप लोग असाइन कर सकते हो इस पे आपकी होस्ट की जितने भी वैल्यूज हैं। इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपका सपोज करो इसके अंदर अगर हम बात करें, इसका मतलब क्या है इसको समझते हैं। अगर पहले वाले सबनेट के मास्क, सबनेट मास्क की बात करें तो इसका मतलब क्या है कि इसमें ज़्यादा होस्ट की वैल्यूज हम असाइन कर सकते हैं, ज़्यादा होस्ट कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका नेटवर्क ऐसा है, सिंगल नेटवर्क है, उसमें बहुत सारी डिवाइसेस हैं, सही है, मोर देन 256 डिवाइसेस हैं, तो आप लोग क्या इस्तेमाल करोगे, आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपके पास ऑप्शन बढ़ जाएंगे कि ज़्यादा होस्ट हम लोग इसके अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हम घर की बात करें, अगर तुम लोग ये देखो, वो तो वो बात अलग है, स्पीड की बात अलग है। अगर ये जो चीज़ है ना, ये मैंने कमांड प्रॉम्प्ट से जो अभी मैं तुम लोग को दिखा रहा था, तो अगर मैं तुम लोग को बोलूँ कि भाई मेरे घर का सबनेट मास्क क्या असाइन हुआ है 255.255.255.0, तो इसका मतलब क्या है, तुम लोग चीज़ों को ईजिली अब आइडेंटिफाई कर पा रहे हो कि भाई ये 192, ये 168 और ये 100, ये सब क्या है, ये मेरा नेटवर्क एड्रेस है, सही है, ये नेटवर्क के लिए ऑक्टेट्स हैं। और ये जो 10 है ना, ये क्या चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो मौजूद था, यहाँ पे डॉट ज़ीरो था ना सबनेट मास्क में, तो ये मेरा जो 10 है, फोर्थ ऑक्टेट जो है, ये मैं इजीली बता सकता हूँ कि ये होस्ट एड्रेस है मेरा। समझ आई बात को कि सबनेट मास्क का क्या फ़ायदा है? सबनेट मास्क का बस इतना सा फ़ायदा होता है, सबनेटिंग बेसिकली ये करती है कि आपकी जो होस्ट बिट्स होती हैं उनको नेटवर्क बिट्स में कन्वर्ट करना या नेटवर्क बिट्स को आपको होस्ट बिट्स में कन्वर्ट करना, ये काम होता है उनका, सही है। तो ये हम लोग आइडेंटिफाई कर पाते हैं इस बाय यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट कि आपके जो ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स है वो सिर्फ इसी नेटवर्क के अंदर रहने चाहिए, नेटवर्क एड्रेस के सब जरिए, सबनेट मास्क के जरिए। यहाँ तक कॉन्सेप्ट समझ आया सबको? एंड दस तो सबनेट में जीरो क्यों है? देखो ना, जहाँ पे सबनेट मास्क के अंदर जीरो होती है ना वैल्यू, जहाँ पे जीरो होती है वो बेसिकली आइडेंटिफाई कर रहा होता है कि ये आप लोग जो हैं वो इस्तेमाल कर रहे होते हो होस्ट बिट के लिए, ये आपकी होस्ट बिट्स हैं। मतलब यहाँ पे आप लोग होस्ट की जितनी भी वैल्यूज हैं, मतलब यहाँ पे 256 आप डिवाइसेस जो हैं वो कनेक्ट कर सकते हो।
रुक जाओ, सब रुक जाओ, मैं समझा रहा हूँ। सही है? अब सब गौर से सुनो। सबनेट मास्क सबनेट मास्क ये चीज़ें होती हैं। ये एक सबनेट मास्क है, ये सबनेट मास्क है, ये सबनेट मास्क है। सही है? अब ये मास्क है, ये अब वैल्यूज़ को असाइन करें। जहाँ पे भी 255 की वैल्यू होती है सबनेट मास्क में, इसका मतलब ये होता है कि ये वाले जो ऑक्टेट है, फ़र्स्ट ऑक्टेट जो है आर्यन गौर से सुनना, जो फ़र्स्ट ऑक्टेट जो है वो आप लोग नेटवर्क एड्रेस के लिए, नेटवर्क आपका जो नेटवर्क है ना उसका जो एड्रेस है उसके लिए आप इस्तेमाल कर रहे हो। बाकी ये जो तीन अलग ऑक्टेट बाकी रह गए आपके, इसमें आप लोग होस्ट की वैल्यूज असाइन करोगे। फॉर एग्जांपल सपोज करो मैं अपने घर के अंदर सबनेट मास्क इस्तेमाल कर रहा था पहला वाला, राइट? तो अब मेरे पास इसके अंदर ऑप्शंस हैं। क्या ऑप्शंस हैं कि मैं इसके अंदर बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मैं फर्स्ट डिवाइस की बात करूँ तो 255.0.0.1 ये मेरी पहली डिवाइस को मैंने आईपी एड्रेस असाइन कर दिया। यहाँ पे ये वैल्यू चेंज हो जाएगी, यहाँ पे इसका पोस्ट कर लेते हैं 127 कर देते हैं, सही है। ये मैंने फर्स्ट ऑक्टेट की वैल्यू असाइन कर दी, ये मेरा आईपी एड्रेस हो गया। अच्छा आर्यन, अब मैं तुमसे एक सवाल कर रहा हूँ, इस आईपी एड्रेस को देख के और इस सबनेट मास्क को देख के तुम क्या चीज़ आइडेंटिफाई कर पा रहे हो? हम लोग सबनेट मास्क कौन से इस्तेमाल कर रहे हैं? 255.0.0.0, सही है। इस चीज़ से अगर मैं तुमसे पूछूं, इस सबनेट मास्क को देखते हुए बताना मुझे कि इसमें से कौन सा ऑक्टेट जो है वो नेटवर्क ऑक्टेट है, इस चीज़ का जवाब दो बस। सबनेट मास्क को देखते हुए ये बताओ, बिल्कुल सही जवाब। आपका जो फर्स्ट ऑक्टेट है वो क्या चीज़ है? ये आपका नेटवर्क ऑक्टेट है। अच्छा अब मैं तुमसे पूछूं कि कौन सा, कौन से ऑक्टेट्स हैं जो कि होस्ट ऑक्टेट्स कहलाएंगे, जो कि होस्ट डिवाइसेस की हैं? आर्यन, ऑल अदर थ्री, बिल्कुल सही जवाब, सही है। तो अब मुझे इजीली सबनेट मास्क के जरिए आइडेंटिफाई कर लिया मैंने कि भाई कौन से ऑक्टेट जो है मेरे होस्ट के लिए हैं और कौन से मेरे नेटवर्क के लिए हैं, सही है। अब इसकी बात करते हैं हम लोग, किसकी बात करते हैं? इसकी। अब इसका सबनेट मास्क जो है वो सेम है, इसका सबनेट मास्क सेम है, सही है। अब हम सबनेट मास्क को इस्तेमाल करते हुए हमने सिर्फ और सिर्फ वो वाली चीजें देखी जैसे one nine two dot one six eight dot zero one dot one, सही है। अब और सबनेट मास्क कौन सा इस्तेमाल हुआ था? Two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot zero, सही, ये सबनेट मास्क इस्तेमाल हुआ था। तो अब अगर मैं ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स की बात करूं तो वो सिर्फ इन तीन चीज़ों को देखेगा, इन तीन ऑक्टेट को देखेगा, वो होस्ट को नहीं देख रहा है, सही है। सबनेट मास्क की मदद से हम लोग क्या कर पा रहे हैं, हम लोग होस्ट बिट्स को नहीं देख रहे हैं, हम लोग सिर्फ और सिर्फ नेटवर्क बिट्स को कंसिडर कर रहे हैं कि भाई ये जीरो वन है तो जो आपके जीरो वन वाले जितने भी हैं ना वो सब आपका सिग्नल्स इसी नेटवर्क के अंदर रहेंगे। लेकिन अब अगर मैं सपोज करूँ इसको ऐसे कर देता हूँ one nine two dot one six eight dot zero two dot one सही है? इसका मतलब क्या है कि अब इस बिट इस आईपी एड्रेस के पास हम लोगों ने अपने सिग्नल्स नहीं भेजने हैं। सही है? ये सब कैसे हो पा रहा है? बाय यूजिंग सबनेट मास्क अब कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? तो सबनेट मास्क का बेसिकली इतना सा काम है कि वो आइडेंटिफाई करवाता है। जरा इस चीज़ को पढ़ते हैं पॉइंट को। A subnet mask ensures that traffic remains within its designated subnet सही है? इस पॉइंट को अब पढ़ो, अब समझ आ जाना चाहिए इसमें कि सबनेट मास्क की मदद से हम लोग क्या इंश्योर कर पाते हैं कि आपके जो ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स हैं वो विद इन सिंगल नेटवर्क रहें। सही है? दूसरे सबनेट की तरफ़ ना जाएँ। सर ये हुआ कि आपने आईपी फोर सबनेट के केस में you occupy 10 hosts at the moment and you have the capacity for 245 more hosts. बिल्कुल ऐसे ही जवाब है, बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर हम राउटर्स का इस्तेमाल करेंगे। आपके ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स नहीं जाएँगे, वो राउटर्स से सिग्नल्स आपके ट्रांसफ़र होंगे। अगर दूसरे सबनेट में ट्रांसफ़र करना होगा ना तो हम लोग इसीलिए राउटर्स मैंने कनेक्ट किए थे। यहाँ पे देखो राउटर्स कनेक्ट हुए हैं। Yes, I think I just wanted to ask, does address need to be the exact same each time to allow the transfer? नहीं, ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही है अब्दुल मनाफ। ये मैंने आप लोगों को दिखा दिया अपने जो मेरे घर में जो सबनेट मास्क इस्तेमाल हो रहा है वो कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot zero. अब जितनी जैसे जैसे चीज़ें चेंज होती रहती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस बहुत बड़ी हैं, तो आप ऑफ कोर्स अपना सबनेट मास्क जो है वो उसकी जो होस्ट बिट है उनको इंक्रीज कर दोगे और उसके बाद आपकी जो नेटवर्क बिट्स हैं उनको कम कर दोगे। सही है? नहीं, पूरे पूरी बात होती है, पब्लिक और प्राइवेट तो पूरे आईपी एड्रेस को देखा जाता है, इससे कंफ्यूज मत करो अपने आप को। सही है जी, ये हो गया आपका कॉन्सेप्ट सब नेटिंग का।